Hello everyone, मैं हूं आपकी प्रिया दी एंड स्वागत करती हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR tutorials पे। तो कैसे हो बच्चा पार्टी, मजे में हो? बहुत अच्छी तरह से हिस्ट्री की स्टडी कर रहे हो और भी सब्जेक्ट पढ़ो बट हिस्ट्री तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, तो इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं। आज हम हमारा एक न्यू चैप्टर जो कि है Civics का चैप्टर एंड सिक्स स्टैंडर्ड का। ओके, सो आज का हमारा जो चैप्टर है उसका नाम क्या है? Third chapter rural and government. क्या है? रूरल गवर्नमेंट के बॉडीज के बारे में हम क्या करने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं इस चैप्टर में। ओके, सो हमारे पास बहुत ही ये छोटा सा चैप्टर है बट बट इसमें सीखने के लिए और समझने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि ये हमारे स्टेट के लिए है, ये हमारे कंट्री के बारे में है, हमारे देश के बारे में है। तो बहुत सारी चीजें जो हमें नहीं पता है, हमारे गांवों में किस तरह से आ, किस तरह से नियम होते हैं, किस तरह से रूल्स होते हैं और कैसे उनकी व्यवस्था चलती है, उसके साथ साथ हमारे शहरों में किस तरह से व्यवस्था चलती है, वो सारी चीजें हम स्टडी करने वाले हैं हमारे इस चैप्टर में। ओके, तो ये है हमारे इस चैप्टर का लेक्चर नंबर वन। इसके बाद अगेन एंड अगेन सारे जितने भी टॉपिक्स हैं हमारे उसको क्लियर करेंगे। तो आज हम स्टडी करने वाले हैं हमारे फर्स्ट टॉपिक के ऊपर। ओके, सो फर्स्ट टॉपिक क्या दिया हुआ है? The gram panchayat. Okay, सबने सुना होगा ग्राम पंचायत। अब ये ग्राम पंचायत कहाँ पे होता है? ग्राम पंचायत गांवों में होता है। ओके, ग्राम का मीनिंग ही होता है गांव। ओके, ग्राम का मीनिंग क्या होता है? गांव। एंड पंचायत मीन्स कि जहां बहुत सारे लोग, बहुत सारे, जैसे कि आप लोग अपने स्कूल में देखते होंगे, आपके स्कूल में जो आ, मीटिंग वगैरह होती होगी तो उसमें एक मेन होते होंगे जो आपके प्रिंसिपल हैं, और उसके साथ साथ बहुत सारे जो भी आपके टीचर्स हैं वो सारे क्या करते हैं, एक जगह पे सारे मिलके जमा होते हैं एंड वो क्या करते हैं, किसी भी पर्टिकुलर चीज का डिसीजन लेते हैं। ओके, तो जिस तरह से वहां पे होता है वही सेम मेथड से यहाँ पंचायत, ग्राम पंचायत में भी उसी तरह से होता है। क्या करते हैं वहां पे, वो किसी भी चीज का निर्णय लेने के लिए, किसी भी चीज के बारे में सोचने के लिए, किसी भी नई व्यवस्था को लॉन्च करने के लिए वो क्या करते हैं, पंचायत बिठाते हैं एंड फिर कोई डिसीजन लेते हैं सभी के सहमति से। ओके, सो मीनिंग क्लियर हो गया कि ग्राम पंचायत क्या होता है। अब इसके बारे में डिटेल में स्टडी करते हैं। ओके, चलो, तो फर्स्ट टॉपिक क्या दिया था हमें? The gram panchayat. Okay, so gram panchayat, gram panchayat अभी सबसे मेन हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है, local government bodies, sorry local government जो बॉडीज होती है, लोकल गवर्नमेंट बॉडी क्या होती है सबसे पहले जो छोटी सबसे नीचे का जो सबसे बेस होता है हमारा लोकल होता है। ओके, सो थ्री टाइप के गवर्नमेंट बॉडीज है, जैसे कि आपको पता होगा फर्स्ट है लोकल गवर्नमेंट जो कि सबसे नीचे होता है। ओके, देन क्या दिया हुआ है, state government and union government. Okay, जो लोकल गवर्नमेंट है वो छोटे-छोटे जो गांवों है, गांव वगैरह होती है उनके, उनके बारे में आ, होता है। ओके, देन, देन जो स्टेट गवर्नमेंट है वो हमारे जितने भी बड़े-बड़े स्टेट है वो स्टेट लेवल पे होता है। ओके, देन यूनियन मींस कि हमारे पूरे कंट्री के बारे में होता है। ओके, एंड इन सब के लिए एक एक पर्टिकुलर इंसान को चुना जाता है। ठीक है, आप लोगों को पता होगा जो भी हमारे देश में प्रधानमंत्री है वो हमारे कंट्री के बारे में क्या करते हैं, डिसीजन लेते हैं। ओके, ठीक है, तो ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग पर्सन होते हैं। वैसे ही जो गांव में हो, गांवों का जो डिसीजन लिया जाता है वो ग्राम पंचायत में होता है। ओके, हाँ, local government bodies play an important role in in regulation of social life. जो लोकल गवर्नमेंट बॉडी है वो सोशल लाइफ में क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Okay, then there are three type of government bodies. हमारे पास three type of government bodies है। कौन कौन से? Union government, state government and local government. Okay, so government को मैंने जीओवी लिखा हुआ है शॉर्ट फॉर्म में, अब इतना तो आप लोग समझ सकते हो। ओके, सो ये तीन टाइप के आपके गवर्नमेंट बॉडीज है, इसको याद रखना। ओके, देन क्या दिया हुआ है हमें, लोकल गवर्नमेंट बॉडीज में क्या है, टू टाइप्स के है। ओके, लोकल गवर्नमेंट बॉडीज कितने टाइप के हैं, टू टाइप के हैं। ठीक है, लोकल गवर्नमेंट बॉडी के बारे में ही अभी हम क्या करने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं। एंड लोकल गवर्नमेंट बॉडी के अंदर भी टू टाइप्स है, उसमें से क्या है, रूरल एंड क्या है, अर्बन। ओके, एक सेकेंड मैं कलर चेंज करती हूँ। रूरल एंड अर्बन। अब रूरल का मतलब क्या होता है, रूरल का मतलब होता है जो कि छोटी जगहों के लिए होता है, जैसे कि छोटे-छोटे जो गांव होते हैं उनके लिए जो भी आ, उनको क्या कहा जाता है, रूरल। ओके, रूरल एरिया होता है वो। उसके साथ साथ अर्बन क्या होता है, अर्बन होता है जो बड़े जगह होते हैं, जैसे कि आम, जैसे कि मुंबई हो गया, ये सब क्या है, ये अर्बन अर्बन जगह है। ओके, एंड उसके साथ साथ रूरल क्या है, जो छोटी मोटी, जैसे मैं एक बोईसर जगह, बोईसर स्टेशन, इस स्टेशन पे रहती हूँ, तो यहाँ पे आप लोगों को पता होगा ये एक ना एक छोटा सा गांव टाइप का जगह है। ओके, यहाँ पे छोटी छोटी जगह है और यहाँ पे अभी तक ग्राम पंचायत ही है, तो ये भी यहाँ पे क्या फॉलो करते हैं, ये क्या कौन सा इलाका है, ये रूरल, रूरल इलाके में आ जाता है। ओके, तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि रूरल क्या है एंड अर्बन क्या है। ओके, देन क्या दिया हुआ है, ग्राम पंचायत क्या करता है, पंचायत समिति एंड उसके साथ साथ ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एंड जिला परिषद आर।
are rural. Okay, जो रूरल इलाके होते हैं, मीन्स की जो छोटे-छोटे गांव होते हैं, उनमें क्या फॉलो किया जाता है? ग्राम पंचायत फॉलो किया जाता है। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एंड जिला परिषद। ओके, ये सारी चीजें क्या होती है? ये रूरल एरिया में होती है। ओके, then क्या दिया हुआ है हमें, इसे ऑल्सो क्या कहा जाता है? इसे पंचायती राज इंस्टीट्यूशन भी कहा जाता है। इस चीज को क्या कहा जाता है? पंचायती राज इंस्टीट्यूशन भी कहा जाता है। ये क्या काम करती है? ये किसी भी जगह का जो भी आ, सभी जो छोटे-छोटे गांव होते हैं, छोटे-छोटे इलाके होते हैं, जहां पे 500 से कम पॉपुलेशन हो, जहां पे 500 से कम पॉपुलेशन हो, इस जगह पे क्या फॉलो किया जाता है? इस जगह पे ग्राम पंचायत फॉलो किया जाता है। ओके, और ये ग्राम पंचायत सिर्फ एक गांव का नहीं होता, ये दो और दो से ज्यादा गांवों को भी मिला के ग्राम पंचायत बनाया जाता है। ठीक है, ये पंचायत क्या करती है, जो उनके उनके अंडर में जो गांव होते हैं उनके बारे में क्या-क्या डिसीजन लेना है, उसमें अगर कोई भी रोड बनवाना है, उसमें आ, जैसे कोई नल की व्यवस्था करवानी है, किसी को कुछ प्रॉब्लम है, वो सारी चीजों का देखभाल कौन करते हैं? ये जो ग्राम पंचायत में जो हम ग्राम सेवक चुनते हैं वो सारी ये सारी व्यवस्था देखते हैं। ओके, चलो तो आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। अब ग्राम पंचायत के अंदर हमने क्या पढ़ लिया, उसका जो फर्स्ट पॉइंट है वो क्या है? ग्राम पंचायत। ओके, अब ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत ही बार बार आ रहा है क्योंकि जो हमारा फर्स्ट टॉपिक ही है वो सारी चीजें हमें ग्राम पंचायत के बारे में ही पढ़ना है। एंड ग्राम पंचायत के अंदर बहुत सारी अलग अलग पार्ट्स है, जैसे कि ग्राम सेवक क्या होता है, ठीक है, ये सारे ग्राम सभा क्या होता है, ये सारी चीजें हमें ए वन बाय वन स्टडी करनी है। ओके, चलो तो अब ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ते हैं। अभी अभी मैंने बताया ग्राम पंचायत क्या होता है, ग्राम पंचायत कहाँ पे होता है? विलेजेस में होती है। जो छोटी मोटी गांव होती है, छोटे छोटे जगह होते हैं, वहां पे क्या फॉलो किया जाता है? ग्राम पंचायत फॉलो किया जाता है। ठीक है, जिसकी पॉपुलेशन कितनी होती है? 500 से लेस देन 500, मीन्स कि 500 से क्या होती है? कम होती है, लेस देन 500। और ये क्या होता है? ये दो और दो से ज्यादा गांव भी क्या कर सकते हैं, इसमें सम्मिलित हो सकते हैं। ओके, बट उनकी संख्या, उनके उनका जो पॉपुलेशन है, उनकी जो जनसंख्या है वो क्या होनी चाहिए? 500 से कम होनी चाहिए या तो 500 होनी चाहिए। ओके, ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर उनका 600 या 700 या 1000 होगा तो वो ग्राम पंचायत के अंडर में नहीं आएगा। ओके, चलो then आगे बढ़ते हैं। सेम हमें यही बताया गया है, वो क्या करते हैं, ऑल्सो कॉल्ड ग्राम पंचायत। ये सारी क्या, ये सारी व्यवस्था कौन देखता है? ग्राम पंचायत देखता है। ओके, Then क्या दिया हुआ है हमें, कैरी आउट फंक्शन लाइक, वो क्या करते हैं, वो किस चीज पे वर्क करते हैं, वो वर्क करते हैं जैसे वाटर सप्लाई हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ओके। जो वाटर सप्लाई हमारे जो छोटे छोटे गांव होते हैं उसमें वाटर का प्रॉब्लम होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम होता है। आप बड़े बड़े शहरों में आप लोग देखते होंगे कि 24 घंटे लाइट और पानी की व्यवस्था होती है, वहां पे रोड का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता, ये सब कुछ वहां पे क्या होता है, बहुत ही ज्यादा अच्छी तरह से होता है। बट इसके साथ साथ आप लोग गांवों में देखते होंगे, जब भी आप गांव जाते होंगे तो आप लोग देखते ही होंगे कि गांव के रोड कितने ज्यादा खराब होते हैं। अब बहुत सारी जगह बहुत डेवलप हो गया है तो उनके जगह पे अच्छा होगा, बट अभी भी बहुत सारी ऐसी जगह जहाँ पे अभी तक रोड की व्यवस्था नहीं है, अच्छा रोड नहीं है, अच्छी पानी की व्यवस्था नहीं है, लाइट भी नहीं, लाइट दिन में दो घंटा या तीन घंटा रहता है। तो ये सारी चीजें क्या करती है, सारी चीजों पे वर्क करने का काम कौन करता है, ग्राम पंचायत ये सारी चीजों पे वर्क करने का काम करता है, ओके, ठीक है। ये सारी चीजें ही हमें बताया हुआ है। जैसे कि अगर गांव में कोई भी बच्चे की जन्म हुआ, बच्चा कोई बेबी बॉर्न हुआ, तो उस वो क्या करता है, उसका जो रजिस्ट्रेशन होता है, आप लोगों को पता होगा जन्म प्रमाण पत्र जो होता है वो बनवाया जाता है। तो ये सारी चीजों पे जो साइन लगता है वो कौन करता है, ग्राम पंचायत इसका देख रेख करता है। उसके साथ साथ जब कोई, जब किसी की डेथ होती है तो वो डेड बॉडी को लेके जाने से पहले भी हमें किसी के साइन की जरूरत होती है, तो वो भी क्या करता है, ग्राम पंचायत वो भी देखता है, ओके। उसके साथ साथ मैरिज सर्टिफिकेट पे भी आप लोगों को मैरिज को सर्टिफाई करने के लिए भी किसी के साइन की जरूरत होती है, तो वो क्या करता है, वो ग्राम पंचायत ये सारी चीजों पे वर्क करने का काम करता है, ओके, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। Then next topic क्या दिया हुआ है, the of हाँ the the office bearer and officer of gram panchayat, okay. जो ग्राम पंचायत है उसके ऑफिसर्स कौन होते हैं, वो कैसे सिलेक्ट किए जाते हैं, ये सारी चीजें हम लोग क्या करेंगे इस टॉपिक में स्टडी करेंगे, ओके। सो इस टॉपिक में फर्स्ट हमें टॉपिक दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है, सरपंच, ओके। सो सरपंच क्या होता है, एक सेकेंड कलर चेंज करते हैं, कुछ नया लेते हैं, ओके। सो यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको, सबसे पहला दिया हुआ है सरपंच। अब जो मेन ऑफिसर, अब आप लोगों को पता होगा कि आ, कोई पुलिस स्टेशन में आप लोग जाते होंगे, ओके, पुलिस स्टेशन में जाते होंगे तो आप लोग देखते होंगे एक सबसे मेन होता है, ठीक है, एक सबसे मेन होता है डीसीपी होता है, ओके, आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं, आईएएस ऑफिसर्स होते हैं। तो ये क्या है, बहुत सारे ऑफिसर्स होते हैं, बट इनके साथ साथ क्या होते हैं, आप किसी पुलिस स्टेशन में जाओगे तो आप लोगों को सबसे बड़े पोस्ट पे कोई दिखेगा, उसके बाद कोई छोटे पोस्ट पे दिखेगा, फिर वो हवालदार वगैरह रहते हैं वो सारे दिखेंगे आप लोगों को। तो जब हमें कोई काम होता है तो हम सबसे पहले क्या जाते हैं, जो एक मेन पर्सन है वहां पे उसके पास जाते हैं, ओके।
देन वो उनसे काम नहीं होता तो वो उससे ऊपर जाते हैं। ओके, तो इसी तरह से जो सरपंच होता है, जैसे कि हम कोई गांव में या फिर आप लोग को पता होगा जब भी आ, कोई जगह का नेता चुना जाता है तो क्या होती है, वोटिंग होता है, इलेक्शन होता है, एंड वो सारे जो लोग होते हैं, जितने भी पॉपुलेशन में जो भी हमारे जगह की पॉपुलेशन होती है, वो सारे क्या करते हैं, उनको वोट करते हैं, ठीक है, वोट करते हैं और जिनको सबसे ज्यादा वोट मिलता है वो जीतते हैं। तो ये भी क्या होता है, सरपंच चुनने का एक प्रोसेस होता है जो कि यहाँ पे फॉलो किया जाता है ग्राम पंचायत में भी। ओके, सो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, election to a gram panchayat every five years. जो ग्राम पंचायत का इलेक्शन होता है वो कब होता है, एवरी फाइव इयर्स के बाद, ठीक है, हर एक पांच साल के बाद क्या होता है, ग्राम पंचायत का इलेक्शन होता है, ठीक है। और फिर वो इलेक्शन क्या होता है, the elected member elect a sarpanch. जो इलेक्टेड मेंबर रहते हैं, जो भी इलेक्शन के लिए नॉमिनीज होते हैं, जिन्होंने अपना नाम दिया होता, सॉरी जिन्होंने अपना नाम दिया होता है, उन सब में से एक को क्या चुना जाता है, उन सब में से एक को इलेक्टेड पर्सन में से में से एक को क्या चुना जाता है, सरपंच चुना जाता है। ओके, वो उनको सरपंच चुनने के बाद उन्हीं सारे लोग जो है, वही सारे लोगों में से क्या करते हैं, एक पर्सन को क्या क्या सिलेक्ट किया जाता है, यहाँ पे मैंने आपको लिखा हुआ है डिप्यूटी सरपंच। उनको क्या कहा जाता है, डिप्यूटी सरपंच। मीन्स कि आप लोगों को पता होगा, आप लोगों के स्कूल में एक तो प्रिंसिपल होंगे और उसके साथ साथ एक वाइस प्रिंसिपल होंगे। ओके, होते होंगे, आप लोग अगर ध्यान से देखोगे, जानोगे तो आपको पता चलेगा कि एक प्रिंसिपल के साथ साथ एक वाइस प्रिंसिपल होता है। मैंने आप लोगों को पुलिस स्टेशन का भी एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, एक बड़े ऑफिसर के साथ साथ एक छोटे ऑफिसर होते हैं, एक नहीं बहुत होते हैं। तो इस पंचायत समिति में क्या होता है, सॉरी ग्राम पंचायत में क्या होता है कि जब वो इलेक्टेड पर्सन्स होते हैं, जो भी हमारे इलेक्शन के लिए जो नाम देते हैं, उन सब में से जब जनता किसी एक को चुनती है तो उसके साथ साथ एक डिप्यूटी सरपंच भी चुना जाता है। और वो कब वर्क करता है, डिप्यूटी सरपंच कब वर्क करता है, जब सरपंच किसी भी काम से, किसी भी इंपॉर्टेंट काम से अगर वो नहीं रहा, एब्सेंट रहा, तो उस टाइम पे कौन वर्क करता है, उस टाइम पे जो हमारे डिप्यूटी सरपंच है वो क्या करते हैं, हमारा जो भी निर्णय लेना होता है, जो भी डिसीजन लेना होता है, वो क्या करते हैं, उस चीज पे वर्क करते हैं, ठीक है। हाँ, the meaning of the gram panchayat, मैंने ग्राम पंचायत को जीपी लिखा हुआ है। ओके, आप लोग बोलना मत कि ज्यादा शॉर्ट फॉर्म हो रहा है, थोड़ा सा समझ जाओ, ठीक है। The meeting the meeting of the gram panchayat are hold under under the chairperson. क्या दिया हुआ है, जो चेयरपर्सन होते हैं, मीन्स की जो आपका आ, सरपंच, ठीक है, आपका जो ग्राम पंचायत में जो सरपंच आपने चुना हुआ है, जो उसको ही क्या कहा जाता है, चेयरपर्सन कहा जाता है। और जो मीटिंग होती है, जो मीटिंग, जो व्यवस्था मीटिंग की की जाती है, उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो कौन करता है?
चेयरमैनशिप जो भी उसमें इंपॉर्टेंट रोल करता है, रोल प्ले करता है, वो चेयरपर्सन जो होता है वहां का वो करता है। ओके, ऑफ द सरपंच, ठीक है। Absence of the sarpanch, the deputy sarpanch look after the work of GP. जो ग्राम पंचायत का वर्क जो होता है सरपंच के एब्सेंट में कौन करता है? डिप्यूटी सरपंच जो होता है वो क्या करता है, इन कामों पे वर्क किया करते हैं। और ये कौन से काम करते हैं? अभी अभी हमने देखा हुआ है किसी भी गांव में जो इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम हो, वाटर प्रॉब्लम हो, ठीक है, वाटर जो सप्लाई नहीं होता है उससे प्रॉब्लम हो, या फिर आ, किसी आ, किसी चीज का काम हो, जैसे कि आप लोगों को पता होगा हर एक चीज के लिए साइन लेना पड़ता है उनका, तो वो सारी चीजों के लिए क्या किसकी जरूरत पड़ती है? ग्राम पंचायत की जरूरत पड़ती है। ग्राम पंचायत में जो सरपंच होते हैं उनकी जरूरत पड़ती है। तो जब वो नहीं होते हैं ये सारी चीजें करने के लिए, तो उनकी जगह, उनके एब्सेंस में कौन ये वर्क करता है? उनके एब्सेंस में ये वर्क डिप्यूटी सरपंच करता है। ओके, आई होप सो कि आप लोगों को मैंने जितना भी सिखाया हो बहुत अच्छी तरह से क्लियर हुआ होगा। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से करना एंड सब्सक्राइब जरूर से करना। आज के लिए बस इतना ही करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक स्टडी करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।